तो मूल रूप से जो फेमस उत्पाद होते हैं उनको ये G I T Tag दिए जाते हैं कि आप यहाँ के जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में लें तो प्रथम जो G I Tag दिया गया था तो वो दार्जिलिंग टी को दिया गया था, वाइट और ग्रीन टी को। तो तो मूल रूप से जो है ना ये वाइट और ग्रीन टी कहाँ की है? दार्जिलिंग की है, पश्चिमी बंगाल की। तो इसको G I T Tag दे दिया गया कि मूल रूप से कहाँ की है ये, कहाँ की है? दार्जिलिंग की है। तो उसको ये टैग दे दिया जाता है, यानी मूल रूप से जो उसकी विशेषता के लिए उसको टैग दे दिया जाता है, उसी को कहते हैं G I Tag. तो ये बहुत से क्षेत्रों में दिया गया है, बहुत से राज्यों को दिया गया है, तो उन्हीं को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। कुछ मैं आपको हिंट देती चलूँगी ताकि आपको ये आसानी से याद हो जाए और लंबे टाइम तक याद रहें। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सर्वप्रथम देखते हैं G I Tag की फुल फॉर्म। तो फुल फॉर्म है ज्योग्राफिकल ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। तो सर्वप्रथम देखेंगे G I Tag किसको दिया गया, तो दा, दार्जिलिंग टी को दिया गया था 2004 में। और ये दार्जिलिंग कहाँ पर पड़ता है? पश्चिमी बंगाल में। याद रखना है इसको, पश्चिमी बंगाल में पड़ता है। और तो बात करें यहाँ पर देश की जो टी होती है पिचासी लाख किलोग्राम होती है पूरे देश में। और दार्जिलिंग में ये जो ग्रीन टी होती है ना, ये 10 लाख किलोग्राम होती है, अकेले दार्जिलिंग में होती है ये, और पूरे भारत में होती है पिचासी लाख किलोग्राम, जिसमें हिस्सा दार्जिलिंग ग्री, ग्रीन टी का कितना है? 10 लाख किलोग्राम। और वाइट टी की बात करें तो ये सिर्फ पश्चिम बंगाल यानी में कितनी होती है? 1 लाख किलोग्राम। तो यहाँ पर सर्वाधिक होती है, इसीलिए इसको G I Tag दे दिया गया। किसको? दार्जिलिंग टी को, जो कि कहाँ पर है? पश्चिमी बंगाल में। कब दिया गया? 2004 में। सर्वप्रथम इसी को ये टैग दिया गया था, तो ध्यान रख लीजिए। इसके अतिरिक्त हम बात करें पश्चिमी बंगाल में जो अन्य G I Tag दिए गए हैं वो किस किस को दिया गया है, तो गोविंद भोग चावल को दिया गया है, रसगुल्ले को दिया गया है और छो मखोटा को दिया गया है। और गोविंद भोग चावल को गिनीज बुक में भी अपना रिकॉर्ड रिकॉर्ड दर्ज करवाया है इसने, गोविंद भोग चावल ने, ये भी थोड़ा ध्यान रखिए। तो पश्चिमी बंगाल की कितने G I Tag हो गए? सर्वप्रथम जो टैग मिला था वो पश्चिमी बंगाल को ही मिला, दार्जिलिंग टी को। इसके बाद गोविंद भोग चावल, रसगुल्ले और छो मखोटा। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि मैं जो है ना, गोविंद जो है ना बंगले पर गया, ठीक है, बंगले पर गया यानी पश्चिमी बंगाल, बंगले पर गया और उसको रसगुल्ले नहीं मिले। गोविंद जो है बंगले पर गया, रसगुल्ले नहीं मिले, तो वो क्या हो गया? छो हो गया। तो आपके तीनों G I Tag निकट कर आ जाएंगे कि गोविंद जो है ना बंगले पर गया, उसको रसगुल्ले नहीं मिले, तो वो क्या हो गया? छो हो गया।
नेक्स्ट बात करेंगे ओडिशा की, वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको, कंधामल हल्दी और रसगुल्ले। तो यहाँ पर देखिए गोविंद छो हो गया था। क्यों छो हो गया था? क्योंकि रसगुल्ले नहीं मिले, तो रसगुल्ले उड़कर कहाँ आ गए हैं? उड़ीसा में आ गए हैं, यानी उड़कर, उड़कर, उड़कर याद रखेंगे उड़ीसा। यानी रसगुल्ले एक तो पश्चिमी बंगाल और रसगुल्ले एक पश्चिमी बंगाल, इसको भी G I Tag मिला, मिला हुआ है। रसगुल्ले यानी उड़ीसा के रसगुल्ले को भी G I Tag मिला हुआ है, लेकिन ज़्यादा फेमस जो है वो रसगुल्ला पश्चिमी बंगाल का है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, रसगुल्ला अगर पश्चिमी बंगाल ऑप्शन में न हो तो यहाँ पर राइट आंसर होगा उड़ीसा। तो ऐसे ध्यान रख लीजिए, गोविंद का रसगुल्ला उड़कर कहाँ गया? उड़कर ध्यान रखेंगे रसगुल्ला कहाँ का? उड़ीसा का। और कंधामल हल्दी की बात करेंगे, कंधामल हल्दी की बात करेंगे तो इसमें क्या है? कंधामल यानी कंधे को मला जा रहा है। क्यों मला जा रहा है हल्दी से? क्योंकि कंधे में दर्द है, इसीलिए कंधे को अपन तभी तो रगड़ेंगे ना, तभी जब यानी दर्द होगा। तो कंधे में मला जा रहा है उसको क्यों हल्दी से मला जा रहा है? क्योंकि उसमें दर्द है। कंधे में दर्द है यानी कहीं उड़कर आया है तभी दर्द हुआ है। तो ये ऐसे याद रख लीजिए, कंधे में दर्द है क्योंकि कहीं उड़कर आया है, उड़कर आया है यानी उड़ीसा। नेक्स्ट बात करेंगे तमिलनाडु की, तो इसमें जो G I Tag मिले हुए हैं वो है पंचतीर्थम प्रसाद। नेक्स्ट बात करेंगे इरोड हल्दी और त्रिभुवन सिल्क साड़ी और कदलाई मितई, जो कि कोविल पट्टी में मिलती है, यानी दक्षिण तमिलनाडु में पाई जाती है ये कदलाई मितई, जो कि एक प्रकार से मूंगफली की कैंडी है ये। तो कैसे याद रखेंगे हम इनको? पंचतीर्थम प्रसाद। इसमें देखिए पांच चीज़ों को मिलाया गया है, केला, घी, इलायची, गुड़, शहद, इनसे बना है ये पंचतीर्थम प्रसाद। और ये जो दंड युथा पानी का स्वामी जी का जो मंदिर है ना, उसमें चढ़ाया जाता है। तो पंच तीर्थम, पांच चीज़ें मिलाई गई हैं, मिलाई गई हैं यानी मिलन कितनी चीज़ों का हुआ है, कितनी मिली हुई चीज़ें हैं? पांच। तो तमिलनाडु। इरोड की बात करेंगे तो ये रोड से ध्यान रख लीजिए, रोड पर कौन मिला? रोड पर कौन मिला? Tamil Nadu. Okay. Tribhuvan silk sari, road पर सिल्क साड़ी पहनकर मिला, ऐसे कर लीजिए। और कदलाई मित्तई ये भी तमिलनाडु की है। इसके अतिरिक्त बात करें तमिलनाडु में डिंडीकुल ताला और कडांगी साड़ी को भी क्या मिला हुआ है? G I Tag. तो इसको कैसे याद रख सकते हैं?
तो ऐसे डिंडीकुल को याद ऐसे रख लीजिए कि कुल नहीं मिला, ठीक है, कुल नहीं मिला तो क्या कर लीजिए, ताला लगा दीजिए, यानी डिंडीकुल ताला GI Tag मिला है किसको, तमिलनाडु को। कडांगी साड़ी, कढ़ाई, कढ़ाई कर लीजिए, कढ़ाई, कढ़ाई कहाँ मिली है, मिली है, मिली कहाँ पर है, तमिलनाडु में, यानी डिंडीकुल कुल नहीं मिला तो ताला लगा दो। कढ़ाई, कढ़ाई कहाँ मिली, तमिलनाडु में। पंच तीर्थ यानी पांच चीज़ों को कहाँ मिलाया गया है, तमिलनाडु में। और रोड पर कौन मिला, सिल्क की साड़ी पहने हुए, वो मिला तमिलनाडु अपना। तो इस, इस प्रकार से आप इसको याद रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त बात करें तेलंगाना की, तेलंगाना तेलिया, इससे तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, तेलिया रुमाल, तेलिया यानी तेलंगाना। तेलिया रुमाल कहाँ का है, ये GI Tag मिला है तमिल सॉरी तेलंगाना को मिला है। कर्नाटक की बात करेंगे, यहाँ की कॉफ़ी बहुत ही फेमस है। कुर्ग, कुर्ग, कु से ही समझ जाइए, कुर्ग अरेबिका कॉफ़ी कहाँ की फेमस है, ये कर्नाटक की, ठीक है। इसके अतिरिक्त कर्नाटक का क्या है, सीसरी सुपारी, इसको भी GI Tag मिला हुआ है। सीसरी कैसे याद रखेंगे, सिर जो है ना, सुपारी से मेरा सिर जो है ना घूम गया, और सिर घूमेगा तो क्या करेगा, नाटक करेगा, ठीक है ना। आप क्या करेंगे, नाटक करेंगे। तो कैसे याद रखेंगे, सुपारी मैंने खाई ना तो मेरा सिर घूम गया, और सिर घूमा तो सीधी सी बात है नाटक करा जाएगा। तो ध्यान रख लीजिए, सिरसी सुपारी नाटक किया, सिरसी सुपारी से क्या किया, नाटक यानी कर्नाटक। कर्नाटक की बात करें, यहाँ पर कॉफ़ी जो है ना देश की 71% होती है, सर्वाधिक होती है। इसके बाद बात करें तो केरल में होती है, और तीसरे स्थान पर आता है तमिलनाडु, 5% होती है यहाँ पर। केरल में भी एक वायनाड रोबेस्टा कॉफ़ी है, उसको जी, GI Tag मिला हुआ है, तो वो हम आगे देखेंगे। यहाँ पर कुर्ग से ही याद रख लीजिए, कैसे ही याद रख लीजिए, कर्नाटक। चलिए इसके बाद हम देखते हैं केरल की कॉफ़ी की बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने कर्नाटक की कॉफ़ी को देखा, कुर्ग अरेबिका कॉफ़ी, तो अब हम देखेंगे वायनाड रोबेस्टा कॉफ़ी, ये कहाँ की है, केरल की। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए यहाँ पर GI Tag जो है ना मरयूर गुड़ को भी मिला है, और तिरूर सुपारी को भी मिला हुआ है, और वायनाड रोबेस्टा कॉफ़ी को भी मिला हुआ है। और कुर्ग अरबेस्टा जो कॉफ़ी है वो कहाँ की थी, कैसे ध्यान रखना है हम, हमें, कर्नाटक की है वो। और इसके अतिरिक्त एक कॉफ़ी और है जो कि आंध्र प्रदेश की है, अरकू कॉफ़ी, उसको भी हम ध्यान रखेंगे, आगे देखेंगे, नहीं तो यहाँ पर कर सकते हैं आप अरकू, अरकू कॉफ़ी, ठीक है। ये कहाँ की है, आंध्र प्रदेश की।
तो इस ऐसे ध्यान रख लीजिए, अरकू अरकू ऐसे आंध्र प्रदेश, और ये कैसे ध्यान रखा था कर्नाटक, और ये वाह हम मैं निकाल कर दिखाती हूँ अब आपको। तो मयूर गुड केरल को G I Tag मिला है, तिरूर सुपारी को मिला है, और वायनाड रोबस्टा कॉफ़ी को। कैसे ध्यान रखेंगे कि मयूर, मोर ने, मयूर का मतलब जानते हैं आप, मोर होता है, तो मयूर ने करेले की सुपारी किसकी खाई है? मयूर ने करेले की सुपारी खाई और फिर भी क्या कहा? वाह। यानी मयूर ने करेले की सुपारी खाई फिर भी क्या कहा? वाह, यानी बहुत अच्छी लगी उसे। तो मयूर से याद रखेंगे मयूर गुड़, करेले से याद रखेंगे केरल, और सुपारी, सुपारी है ये तिरूर सुपारी। इससे पहले भी सुपारियां आ चुकी हैं और आगे भी आ जाएंगी, थोड़ा ध्यान रख लीजिए। तिरूर सुपारी जो है ना केरल की है। तो और फिर बाद में क्या कहा, यानी मयूर ने केरल, केरल सॉरी करेले की सुपारी खाई फिर भी क्या कहा? वाह। यानी वायनाड रोबस्टा कॉफ़ी जो है ना कहाँ की है? केरल की। अरनुक कॉफ़ी ऐसे निकाल लीजिए आंध्र प्रदेश, कुर्ग अरबेका कॉफ़ी ये कैसे निकालिए कर्नाटक। इसके बाद हम देखेंगे महाराष्ट्र के जिनको आई G I Tag मिला हुआ है वो कौन से हैं। अल्फोसा हापुस आम, अल्फोसा जो कि इसको हापुस भी कहा जाता है, तो ध्यान रख लीजिए ये आम है एक, और सागली हल्दी और कोल्हापुरी चप्पल इनको मिला है वह है G I Tag. तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि यहाँ से ले लीजिए राष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र का क्या लेंगे राष्ट्र। तो राष्ट्र ने साग जो है ना, साग, राष्ट्र ने साग को पूरी के साथ खाया, ठीक है। तो खाया से देखिए आम है ये, तो अफसोस कर लीजिए कि राष्ट्र ने अफसोस है कि साग, साग जो है ना, साग को पूरी के साथ खाया। थोड़ी अटपटी ट्रिक लगेगी लेकिन थोड़ा आपको याद रह जाएगा ये कि राष्ट्र ने अफसोस है इस बात का कि साग को, साग को पूरी के साथ खाया। तो हमारे अफसोस से याद रखेंगे अल्फोसो आम को, जो कि जिसको हा, हापुस आम भी कहते हैं, और साग से याद रखेंगे सांगली हल्दी और को पूरी, यानी राष्ट्र ने अफसोस है कि साग को पूरी के साथ खाया, ठीक है। राष्ट्र से याद रखिए महाराष्ट्र, अफसोस से अल्फोसो और साग को यानी सागली हल्दी, और पूरी से याद रखेंगे कोल्हापुरी चप्पल।
बिहार की बात करें तो शाही लीची, यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस हैं आपके। तो हार हार किसको पहनाया जाता है? शाही शाही लोगों को पहनाया जाता है। हार से ध्यान रख लीजिए, शाही यानी शाही लीची G I Tag किसको मिला है? वो बिहार को मिला है। इसके अतिरिक्त कतरनी चावल, जरदालू आम और मग, मगही पान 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 कहाँ का फेमस है? बिहार का। और जरदालू आम और कतरनी चावल ध्यान रखने हैं। मैंने आपको सिर्फ शाही लीची की यहाँ पर हिंट दी है, इन तीनों को भी ध्यान रखिए। और पान तो वैसे भी एक सॉन्ग सुना होगा, खाई के पान बना रस वाला, तो वो बिहार से संबंधित है, तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं आप इसको। हिमाचल प्रदेश के G I टैगों की बात करेंगे तो काला हीरा को, सॉरी काला जीरा है ये, काले जीरे को मिला है, चूली के तेल को मिला है, कांगड़ा चाय, चंबा रुमाल, कुल्लू साल और किन्नौरी साल को मिला है। एक पीछे हम देख चुके हैं तेलिया रुमाल, तेल, तेल यानी तेलंगाना, और यहाँ पर है चंबा रुमाल, तो ये हिमाचल प्रदेश का है जिसको G I Tag मिला है। काला जीरा, तो ऐसे ध्यान, कैसे ध्यान रखें इसको कि हम अगर हिमालय पर चले जाते हैं ना, तो जो जीरा है ना नीचे, जब हम हिमालय से नीचे देखेंगे ना तो क्या दिखाई देगा, सब कुछ काला काला दिखाई देगा, तो उसी से याद रख लीजिए काला जीरा, ठीक है। और चूली यानी हिमालय पर गए तो नीचे क्या दिखाई, तल पर क्या दिखाई देगा, कुछ भी नहीं, चुल्लू भर पानी भी दिखाई नहीं देगा, यानी चुल्लू भर तेल भी नहीं दिखाई देगा, यानी चुल्ली तेल। और कांगड़ा चाय, चंबा रुमाल, कुल्लू साल, ये एक तरह से आप देखें कुल्लू घाटी वहीं से संबंधित है, किन्नौरी साल, किन्नौर या इसी से संबंधित है, तो ये तो एक तरह से मिलते जुलते हैं। आप इनको यहाँ हिंट से याद रख सकते हैं कि काला जीरा यानी हिमालय, हिमाचल यानी ऊपर चोटी पर गए तो नीचे क्या दिखाई देगा, सब कुछ काला काला दिखाई देगा, यानी काला जीरा। और हिमालय पर ऊपर चले गए तो क्या नीचे चुल्लू भर पानी भी नहीं दिखाई पड़ेगा, चुल्लू भर यानी तेल भी दिखाई नहीं पड़ेगा। तो ये कहाँ के, इनको कहाँ के G I Tag मिला है, तो ये हिमाचल प्रदेश के हैं। इसके बाद कश्मीर, कश्मीर में सभी जानते हैं केसर के लिए फेमस है, तो कश्मीरी केसर को G I Tag मिला है। तो पहले कश्मीर में ही ये फसल होती थी केसर की, अब की बार इसके अतिरिक्त सिक्किम में भी ये फसल की जाएगी, ये ध्यान रख लीजिए थोड़ा, पहले सिर्फ कश्मीर में की जाती थी। तो G I Tag मिला हुआ है किसको, कश्मीरी केसर को, कश्मीर में है ये, ये ध्यान रख लीजिए। तो ऐसे ये इसके अतिरिक्त हम बात करें सिक्किम की है डल्ले खुरसानी मिर्ची, ये कहाँ का है, ये क्वेश्चन बनता है, डल्ले खुरसानी मिट्टी G I Tag मिला है हाल में ही, तो ये है सिक्किम का।
तो कैसे ध्यान रखेंगे? पहले कश्मीर में ही के, की जाती थी केसर की फसल, अब कहाँ पर भी की जाएगी? सिक्किम में भी की जाएगी। तो डल्ले खुरसानी मिर्ची, तो ऐसे कर सकते हैं कि तुम्हें मिर्ची लगी तो हम क्या करें भाई, हम तो करेंगे डल्ले खुरसानी मिर्ची। तो ये कहाँ की है? सिक्किम की। कड़कनाथ मुर्गा, कड़कनाथ यानी कड़क मुर्गा, सभी जानते हैं ये किससे संबंधित है। तो मैं थोड़ा याद करने का हिंट दे रही हूँ आपको। कड़क होना पड़ेगा, मध्य में है आप, सीधी सी बात है, आप मध्य में हैं तो आपको कड़क होना पड़ेगा, क्योंकि साइडों से कोई भी हमला कर सकता है आप, आप पर। तो एक तरह से ऐसे कर लीजिए, कड़क होना पड़ेगा क्योंकि आप मध्य में हैं। मध्य से याद रखेंगे मध्य प्रदेश। इसके अतिरिक्त इसके लिए छत्तीसगढ़ ने भी कहा था कि हमें दिया जाना चाहिए G I Tag इसके लिए, लेकिन मिला किसको है? मध्य प्रदेश को। तो मध्य में रह, रह रहे हैं तो क्या होना पड़ेगा? कड़क। तो कड़कनाथ जो मुर्गा है वो कहाँ से का G I Tag मिला है, किसको मिला है? मध्य प्रदेश को। नेक्स्ट बात करेंगे झारखंड के की सोहराई खोवर पेंटिंग। तो सोहराई खोवर पेंटिंग कहाँ की है? तो वो है झारखंड की। तो यहाँ पर हम याद रखेंगे खोवर, खोरिए होते हैं, ईंटों के आपने खोरिए देखे होंगे तो खंड खंड, तो खंड खंड किसके होते हैं? खोरियों के होते हैं, यानी खोवर। उसी से ध्यान रख लीजिए। सोहराई खोवर पेंटिंग किससे संबंधित है, ये किसको G I Tag मिला है? तो वो झारखंड को मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे काले चावल की, तो ये G I Tag मिला है मणिपुर को। और टेराकोटा की बात करें तो ये गोरखपुर को G I Tag मिला है। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं। देखिए चावल सर्वाधिक होते हैं कहाँ पर? पश्चिमी बंगाल में, आप सभी जानते हैं। तो चावल क्या हो गए? काले हो गए हैं। देखिए काले हैं, ये सब वाइट नहीं है। तो काले कहाँ चले गए? मणि के प्रभाव से काले हो गए हैं भाई। वैसे तो कहाँ सर्वाधिक होते हैं? पश्चिमी बंगाल में होते हैं, लेकिन ये काले चने सॉरी चावल हैं, तो काले कैसे हो गए? मणि के प्रभाव से हो गए। तो काले चावल कहाँ के G I Tag मिला है? मणिपुर को। और हमने इससे पीछे देखा है काला जीरा, तो यानी जीरा कहाँ पर है? हम ऊंचाई पर चले गए थे, हिमालय पर चले गए थे, हिमाचल प्रदेश यानी, तो वहाँ से हमें क्या दिखाई दे रहा था? सब कुछ काला काला, यानी काला जीरा दिखाई दे रहा था। टेराकोटा ध्यान रख लीजिए, ये गोरखपुर से संबंधित है। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर से मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा।